आज की वीडियो में हम बात करेंगे हीमोग्लोबिन के बारे में एचबी के बारे में, कि हम अपनी खून की जांच कैसे कर सकते हैं, हम घर पे मशीन के द्वारा कैसे पता कर सकते हैं कि हमारे शरीर के अंदर कितना खून है। तो हम देखते हैं हम अपनी खून की जांच कैसे करेंगे। इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान तरीके से मैं बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपना खून चेक कर सकते हो घर। तो सबसे पहले हम वो सामान रख लेते हैं जिसकी हमें ज़रूरत है। हमें कॉटन की ज़रूरत है, हमें लेंसेट चाहिए फिंगर में प्रिक करने के लिए, सैनिटाइज़र चाहिए। ये है एच बी क्यूवेट और एच बी स्ट्रिप्स भी बोल सकते हैं आप। ये एच बी टेस्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से हम एच बी टेस्ट करेंगे। तो अब हम देख लेते हैं एच बी टेस्ट करने के लिए हम जो हीमोग्लोबिन मीटर जो मशीन यूज़ कर रहे हैं हम अपना खून की जांच के लिए, ये है हीमोग्लोबिन मीटर। ये मशीन है जिससे हम अपने खून की जांच कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताती हूँ इस मशीन को यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले हम इसका ऑन ऑफ बटन बताते हैं। जो बीच में सिलेक्ट वाला ऑप्शन है ये इसका ऑन ऑफ बटन है। हमें इसमें कोई सेटिंग नहीं चेंज करनी, सिर्फ हमने ये ऑन करनी है मशीन, और मशीन ऑन होते ही अपने आप आपको ये शो कर देगी। अब अब आप इसमें सैंपल डाल सकते हैं। तो अब आपको मैं बताती हूँ सैंपल डालना कहाँ पे। ये साइड में जो ब्लैक कलर का इस साइड आपको दिख रहा है, आप यहाँ पे सैंपल रखने के बाद इसको बंद करेंगे तब ये आपको एचबी की वैल्यू दिखो, आपको यहाँ पे एचबी की रीडिंग शो होगी। अभी हमने इसके अंदर कुछ डाला नहीं था, क्यूवेट नहीं डाली थी, एचबी स्ट्रिप नहीं डाली थी, इसलिए इसने हमें वैल्यू शो नहीं करी। तो अब आपको बताती प्रोसीजर क्या करना है हमने। हमने जो हमें टेस्ट के लिए सामान चाहिए वो एक जगह पर रख लेना है। सैनिटाइज़र और कॉटन से फिंगर को अच्छे से क्लीन करना है। उसके बाद लेंसेट की हेल्प से हम प्रिक करेंगे फिंगर में। एक लार्ज राउंड ड्रॉप बनाएंगे, प्रेशर बनाएंगे पहले फिंगर पे प्रिक करने के बाद लार्ज राउंड ड्रॉप बनाएंगे हम। उसके बाद जो एच बी स्ट्रिप्स है या फिर एच बी क्यूवेट है उसको अच्छे से फिल करेंगे ब्लड की ड्रॉप से। फिल करने के बाद हम पेशेंट की हैंड पे वो कॉटन लगा देंगे और जो स्ट्रिप्स है, एच बी स्ट्रिप्स है, उसको हम मशीन में रखेंगे। मशीन में रखने के बाद इसको मशीन को बंद करेंगे, तब ये हमें एच बी की वैल्यू शो करेगी मशीन। तो देखिए जो एच बी की वैल्यू आई है वो 16.3, ये नॉर्मल वैल्यू है मैन के लिए। एच बी की जो नॉर्मल रेंज है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। नॉर्मल रेंज जो होती है सबकी डिफरेंट होती है, मैन, वुमेन और चिल्ड्रन तीनों की डिफरेंट रेंज होती है एचबी की। और जो चिल्ड्रन है उनमें एचबी का लेवल ज़्यादा होता है, जिसमें एचबी का लेवल कम आएगा वो पेशेंट एनीमिक है, वो किसी डिजीज़ से सफ़र कर रहा है। तो वीडियो आपने देख ली, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.